नमस्कार दोस्तों, मैं आपका Vid Study में स्वागत करती हूँ। jaisa ki ap log jante hi honge कि madhya pradesh में मंत्रियों को उनके विभाग मिल चुके हैं, मतलब कि madhya pradesh के mantri mandal का विस्तार हो चुका है। तो आज के इस सेशन में हम मंत्रियों के नाम और उनको दिए गए विभागों को याद करेंगे, वो भी कुछ ट्रिक्स के साथ। तो चलिए आज के हम अपने सेशन को शुरू करते हैं। श्रीमान नरोत्तम मिश्रा जी को मिला है गृह एवं संसदीय कार्य, जेल और विधि। अब हम इसे कैसे याद करेंगे कि कोई एक नर है जो कि उत्तम नहीं है तो वो जेल जाता है। जेल जाने के बाद उसका काम किससे पड़ता है? विधि। विधि मतलब लॉ से। तो उसके घर वाले मतलब घर, गृह, गृह के लोग कहाँ जाते हैं? जेल में जाते हैं। किसको लेकर के? विधि मतलब जिसको कानून का पता है कुछ, मतलब वकील को लेकर। तो गृह एवं संसदीय कार्य किस और जेल और विधि किसके पास है? नरोत्तम मिश्रा जी के बाद। इसके बाद है श्रीमान गोपाल भार्गव जी। इन्हें क्या मिला है? लोक निर्माण, कुटीर एवं ग्रामोद्योग। गोपाल मतलब भगवान, मतलब कि भगवान का नाम शुरू करके ही हम कोई भी निर्माण का काम करते हैं। कुटीर मतलब कोई भी कॉटेज इंडस्ट्री या फिर कोई भी विलेज इंडस्ट्री। जब भी हम किसी भी नई चीज़ की शुरुआत करते हैं तो किसका नाम लेकर करते हैं? भगवान का। तो गोपाल जी भार्गव को क्या-क्या मिले हैं? लोक निर्माण, कुटीर एवं ग्रामोद्योग। इसे एक तरीके से और याद कर सकते हैं, गोपाल मतलब ग से गोपाल और ग से ग्रामोद्योग, ल से लोक निर्माण और ल से गोपाल। तो इस तरीके से हम इन्हें याद कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं हमारे श्रीमान कमल जी पटेल। इन्हें क्या-क्या मिला है? किसान कल्याण एवं कृषि विकास। कमल, तो कमल की खेती कौन करता है? किसान। और कृषि का विकास भी कौन करेगा? किसान। तो क से कमल, क से किसान, क से कृषि, ये तीनों क किसमें है? कमल जी पटेल के पास। इसके बाद हमारे आते हैं श्रीमान तुलसी जी सिलावट। तो इन्हें क्या-क्या मिला है? जल संसाधन, मछुआ कल्याण और मत्स्य वि-, विभाग। तो इन्हें कैसे याद करेंगे? तुलसी का पौधा काय में लगता है? जल में। और जल में क्या रहती है? मछली। और मछली को कौन पालता है? मछुआरा। तो इस तरीके से तुलसी जल में रहती है और जल में कौन रहता है? मछली। और मछली को कौन निकालता है या फिर पालता है? तो वो है मछुआरा। तो इस तरीके से तुलसी जी सिलावट को मिले हैं जल संसाधन, मछुआ और मत्स्य विभाग।
उसके बाद आते हैं श्रीमान गोविंद सिंह जी राजपूत। तो इन्हें क्या मिला है? परिवहन और राजस्व। अब इन्हें कैसे याद करेंगे? गोविंद मतलब गो मतलब हम कहीं जाएंगे तो कैसे जाएंगे? परिवहन से। तो उससे क्या होगा? राजस्व, मतलब कहीं ना कहीं हमारा कुछ खर्चा होगा। तो गोविंद सिंह जी राजपूत के पास क्या है? परिवहन और राजस्व। इसके बाद है मीना सिंह जी। तो इन्हें क्या मिले हैं? आदिम जाति कल्याण और अनुसूचित जाति कल्याण। तो कोई एक लड़की है मीना, हम इसे ऐसे याद करेंगे कि कोई लड़की है मीना, तो वो सिंह को लेकर कहीं जाती है, तो सिंह को लेकर जाती है और वो आदि को सूचित करती है कि मैं जा रही हूँ। तो मीना सिंह जी के पास क्या क्या है? आदिम जाति कल्याण और अनुसूचित जाति कल्याण। इसके बाद है विजय शाह जी वन, वी से वन, वी से विजय शाह जी, ठीक है। इसके बाद आते हैं श्रीमान जगदीश सिंह देवड़ा जी। इन्हें क्या क्या मिले हैं? वित्त, वाणिज्य कर, योजना, आर्थिक और सांख्यिकी। जगदीश मतलब जो जगत का ईश है, मतलब भगवान के पास क्या क्या होता है? फाइनेंस होता है, कॉमर्स होता है, टैक्स की जानकारी होती है, योजनाएं होती हैं आर्थिकी और स्टैटिस्टिक्स की। तो भगवान के पास सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे फाइनेंस और कॉमर्स से रिलेटेड होती हैं। और भगवान के पास ही क्या होता है, वो हमारे लिए योजनाएं बनाता रहता है, हमारी इकोनॉमिक की भी और फाइनेंस की भी। तो जगदीश सिंह देवड़ा जी के पास क्या क्या? वित्त, वाणिज्य कर, योजना, आर्थिक और सांख्यिकी। इसके बाद है बिसाहू लाल सिंह जी। इनके पास क्या क्या है? खाद्य एवं आपूर्ति। साहूकारों के पास क्या क्या होता है? खाद्य होता है और वो क्या करते हैं? हमारे चीज़ों की पूर्ति करते हैं। इसके बाद है यशोधरा राजे जी सिंधिया। इनके पास क्या क्या है? खेल, तकनीकी शिक्षा और कौशल विकास एवं रोजगार। तो हमें क्या लेना है? सिर्फ धरा। धरा मतलब ज़मीन। तो जब हम धरा पे रहेंगे तभी हम खेल खेल पाएंगे, तभी हम तकनीकी शिक्षा ले पाएंगे और तभी हम कोई कौशल विकास सीख पाएंगे और हम रोज़गार कर पाएंगे। यदि हम हवा में उड़ने लगेंगे तो हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे अपने जीवन में। तो यशोधरा राजे जी सिंधिया के पास क्या क्या है? खेल, तकनीकी शिक्षा और कौशल विकास एवं रोजगार। फिर इसके बाद है हमारे श्रीमान भूपेंद्र जी सिंह। इनके पास क्या क्या है? नगर विकास एवं आवास। तो हम इसमें से क्या लेंगे? सिंह। सिंह के लिए हम क्या करते हैं? आवास की व्यवस्था करते हैं और उसके विकास का ध्यान रखते हैं। कहाँ पर? नगर के आसपास यदि वो आ जाता है तो। जैसे कि अभी आपको पता है प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है, इसी तरीके से आप इसे याद कर पाएंगे। भूपेंद्र सिंह जी के पास है नगर विकास एवं आवास।
इसके बाद हमारे आते हैं श्रीमान एंदल सिंह जी कंषाना। ये क्या है? पीएचई। पीएचई मतलब जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी के मंत्री। पीएचई का फुल फॉर्म है public health and engineering department. ठीक है, तो अब आप इन्हें कैसे याद रखेंगे कि जैसे मान लीजिए एंदल जी क्या है? इंजीनियर। क्या है? इंजीनियर। तो पीएचई मंत्री कौन है? एंदल सिंह जी कंषाना। इसके बाद आते हैं श्रीमान ब्रजेंद्र प्रताप सिंह जी। इनके पास क्या क्या है? खनिज, साधन और श्रम। तो अब आप इन्हें कैसे याद करेंगे कि जो ब्रज के इंद्र हैं उनके पास सारे साधन भी हैं, लेकिन उन्हें बावजूद इसके श्रम करना पड़ता है। काय के लिए? खनिज को निकालने के लिए। तो अब आप इन्हें कैसे याद रखेंगे? ब्रजेंद्र प्रताप सिंह जी के पास क्या क्या है? श्रम भी है, साधन भी हैं और खनिज भी हैं। इसके बाद आते हैं हमारे विश्वास जी सारंग। ये क्या है? इनके पास क्या क्या डिपार्टमेंट है? चिकित्सक शिक्षा, भोपाल गैस त्रासदी एवं पुनर्वास। तो जो हम चिकित्सक मतलब आज हम डॉक्टर के ऊपर क्या करते हैं? विश्वास करते हैं, क्योंकि उन्होंने हमें पहले जो भोपाल की गैस त्रासदी हुई थी वहाँ से हमें निकाला था। तो विश्वास जी सारंग के पास क्या क्या है? चिकित्सक शिक्षा, भोपाल गैस त्रासदी एवं पुनर्वास। इसके बाद आती हैं हमारी श्रीमती इमरती जी देवी। इनके पास क्या क्या है? महिला एवं बाल विकास। तो इन्हें तो याद करना आसान होगा कि खुद ही महिला है तो इनके पास क्या होगा? महिला एवं बाल विकास। यदि महिला है तो उनके बच्चे भी होंगे, तो महिला एवं बाल विकास किसके पास है? श्रीमती इमरती जी देवी के पास। इसके बाद आते हैं श्रीमान प्र-, प्रभु राम चौधरी जी। इनके पास क्या क्या है? लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण। अब प्रभु के पास तो लोक का भी ध्यान रखना होगा और परिवार का भी ध्यान रखना होगा। तो प्रभु क्या करते हैं? जितने भी लोग हैं उनके स्वास्थ्य का और उनके परिवार के कल्याण का ध्यान रखते हैं। तो प्रभु राम चौधरी जी के पास है लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण। इसके बाद आते हैं महेंद्र सिंह जी सिसोदिया। इनके पास है पंचायत एवं ग्रामीण विकास। जो महेंद्र हैं मतलब कि महाइंद्र, तो इनके पास क्या क्या मिलेंगे आपको? पंचायत और ग्रामीण विकास। इसके बाद हमारे आते हैं श्रीमन प्रद्युम्न सिंह जी तोमर। इनके पास क्या है? ऊर्जा।
जो एसीपी प्रद्युम्न रहता है उसके पास क्या रहती है? ऊर्जा। वैसे ही हमारे इन मंत्री के पास भी क्या है? ऊर्जा। इसके बाद आते हैं श्रीमान प्रेम सिंह जी पटेल। तो इनके पास क्या है? पशुपालन और सामाजिक न्याय। अब इन्हें कैसे याद रखेंगे? जो प्रेम सिंह जी पटेल हैं उन्हें पशुओं से प्यार होता है और वो उनका सामाजिक न्याय करते हैं। जैसे कि इसे याद कैसे करा जाएगा? जो केरला में अभी हाथनी की मृत्यु हुई थी तो उन्होंने उसको न्याय दिलाने के लिए उनसे प्यार किया, मतलब पशु से प्यार किया और फिर उसको न्याय दिलाया। तो कैसे? प्रेम सिंह जी पटेल जी के पास क्या क्या है? पशुपालन और सामाजिक न्याय। उसके बाद हमारे आते हैं ओम प्रकाश जी सकलेचा। इनके क्या पास क्या क्या है? सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग, मतलब एमएसएमई का डिपार्टमेंट किसके पास है? ओम प्रकाश जी सकलेचा। ओम, इसका क्या पकड़ना है हमें? ओम। तो ओम मतलब एमएसएमई। इसके बाद आते हैं हमारे उषा जी ठाकुर। इनके पास क्या क्या है? पर्यटन, संस्कृति और अध्यात्म। तो हम इन्हें कैसे याद करेंगे कि कोई एक लड़की है उषा, जिसे संस्कृत पढ़ने का शौक है और घूमने का, और साथ साथ में उसका ध्यान किसमें लगता है? भगवान में। तो इस तरीके से उषा जी ठाकुर के, के पास क्या क्या है? पर्यटन, संस्कृति और अध्यात्म। इसके बाद हमारे आते हैं श्रीमान अरविंद सिंह जी भदौरिया। तो इनके पास क्या क्या है? सहकारिता और लोक सेवा प्रबंधन। अब जो हमारे अरविंद जी हैं वो क्या करते हैं? सबको साथ लेकर चलते हैं और लोक सेवा के लिए प्रबंधन का काम करते हैं। अब जब साथ, सबको साथ में लेकर चलेंगे तो सबका मैनेजमेंट भी करना पड़ेगा, तो वो क्या कौन करेगा? अरविंद सिंह जी भदौरिया, सहकारिता और लोक सेवा प्रबंधन। इसके बाद हमारे श्रीमान मोहन जी यादव, वो क्या है? उच्च शिक्षा मंत्री। तो अब तो आप इन्हें ऐसे ही याद कर लेंगे कि जो मोहन है उसे शिक्षा से मोह है। फिर उसके बाद आते हैं हरदीप सिंह जी डंग। इनके पास क्या क्या है? नवीन एवं नवकरणीय ऊर्जा और पर्यावरण। अब आप इन्हें कैसे याद रखेंगे हरदीप सिंह जी डंग को, कि हर बार हम दिवाली पर क्या लेकर आते हैं? नया दिया लेकर आते हैं। और पर्यावरण को साफ सुथरा रखने के लिए हम क्या बोलते हैं कि पटाखे मत फोड़ो। तो इस तरीके से हरदीप सिंह जी डंग नवीन एवं नवकरणीय ऊर्जा एवं पर्यावरण। तो अब आप इससे इस तरीके से याद रख सकते हैं। उसके बाद आते हैं श्रीमान राज्यवर्धन सिंह जी दत्तीगांव। इन्हीं के पास क्या क्या है? औद्योगिक नीति एवं निवेश प्रोत्साहन। तो अब आप इन्हें कैसे याद रखेंगे?
उद्योग के लिए नीति कौन बताएगा? तो राजा बताएगा। निवेश कौन करेगा? तो वो कौन करेगा? राजा करेगा। तो इस तरीके से राजवर्धन सिंह जी के पास क्या है? उद्योग की नीति है और निवेश के लिए प्रोत्साहित करेंगे। फिर उसके बाद आते हैं हमारे श्रीमान भरत सिंह, भारत सिंह जी कुशवाहा। उनके पास क्या क्या है? उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण और नर्मदा घाटी विकास। फिर उसके बाद आते हैं इंदर सिंह जी परमार, तो उनके पास है स्कूल शिक्षा और सामान्य प्रशासन विभाग। फिर आते हैं राम खेलावन जी पटेल, इनके पास डिपार्टमेंट है ओबीसी, विमुक्त घुमक्कड़ एवं अर्ध घुमक्कड़ जनजाति कल्याण। उसके बाद है श्रीमान राम जी किशोर कांवर, इनके पास है आयुष और जल संसाधन। फिर आते हैं ब्रजेंद्र सिंह जी यादव, लोक स्वास्थ्य एवं यांत्रिकी। फिर है गिरिराज दंडोतिया जी, इनके पास क्या है? किसान कल्याण एवं कृषि। क्योंकि गिरा गि, गिर गिरिराज के पास क्या होता है, मतलब जो गिर का राजा होता है, मतलब पहाड़ों का राजा होता है, उनके पास क्या होती है? कृषि होती है और किसान होते हैं। उसके बाद है श्रीमान सुरेश जी, इनके पास है लोक निर्माण विभाग। इसके बाद आते हैं ओ पी एस जी भदौरिया, इनके पास है नगरीय विकास एवं आवास। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो बताइएगा ज़रूर। So thank you so much. और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.